स्वागत आपका हमारे यूटूब चैनल इसकाइगोचिंग की ठोड में मैं अनुजनागर जैसा कि आप जानते हैं हूं आपको यहाँ पे आप रीजनिंग की भी किलास दे रहे हैं तो रीजनिंग में जो आपका चैप्टर चल रहा है घन और घनाव वाला चैप्टर है और एस चंदी रीजनिंग की भूग हम आपको पढ़ा रहे हैं इसमें आपकी तीन किलासे हो चुकी हैं आज इस चैप्टर को हम समाप्त कर देंगे पर उससे पहले आप हमारे वीडियो क को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन अवस्य दवा दिए तो अभी तक जो आपके कुस्टन हुए हैं वह कुस्टन हुए हैं आपके 37 तो उससे आगे चलते हैं 38 कुस्टन पर तो 38 में क्या है थोड़े से चैनल को सब्सक्राइब 38 से 40 18 से 40 तक एक आयताकार लकडी का भिलोग है अब आयताकार कह रहा है घनिया घनाब नहीं कह रहा है जिसकी लंबाइ 6 सेंटी मेटर चोड़ाई 4 सेंटी इमेटर औरूंचर दो सेंटी मेटर समझें लंबाई छे, चोडाई चार और उंचाई दो है है ना, तो किस तरह बनाएंगे देखें यहां पर आ जाएं इसे लंबाई मानेंगे याद ध्यान से देख लें इसे क्या मानेंगे लंबाई ये छे है इसे चोडाई मानेंगे ये चार है और इसे उंचाई मानेंगे दो और ये भी दो ही है ऐसे, समझें ना ये चार है तो ये भी चार है ये 6 है ये भी 6 है और ये भी 6 है तो इसी तरह इसने आप से बोला है कि उसकी लंबाई जो है वो 6 है चोड़ाई 4 है और उचाई 2 है अब आगे देखें क्या कहा रहा है दोनों और जिनका आयाम 4 सेंटीमीटर गुना 2 सेंटीमीटर नीले रंग से है चार गुना 2 देखो जब ये चार है तो ये भी 4 है न ये भी 4 है और ये भी 2 है तो ये चार गुना 2 तो ये वाला ये वाला हिस्सा ये वाला हिस्सा ये वाला हिस्सा चार गुना 2 सेंटीमीटर नीले रंग से है ये वाली सते पे नीला कलर है ठीक है तो इसके जो opposite है इधर भी नीला ही color होगा चार गुणा 2 यही होगा ये चार है तो ये भी चार है और ये दो है उन्च आई इसकी ठीक है दोनों और जिन कायम 6 गुणा 2 है देखो ये 6 है और ये 2 है तो ये 6 गुणा 2 वाला होगा ये color ये सत्य जो है काले गरंग से है तो ये काला है और इसके अपोजिट भी काला ही होगा उधर भी एक सत्य ऐसी चीपी हुई है क्योंकि टोटल 6 सत्य होती है ना तीन ही दिखाई देती है एक टाइम में काले रंग से है दोन और जिनका है चार गुणा 6 है देखो ये चार और ये 6 मतलब उपर वाले की बात कर रहा है ये चार और ये 6 ये चार और ये 6 उपर वाले की बात कर रहा है तो इस पे कलर कैसा है लाल तो उपर वाली सत्य लाल कलर से है और इसके नीचे जो है सबसे वह भी लाल से ठीक है तो ये तो हमारा बन गया है चित कि दो जाए इस बिलोग को काटा है एक एक छोटे cm में धनों में बन जाये गा यह तो काटते हैं अब जो को यह वाली यहां से यह तक कि जो है यह 6 है अब अगर एक-एक में काटेंगे एक-एक सेंटीमीटर के गुरुप में अगर इसे काटेंगे हम भाग में तो 5 बार काटना होगा इसे ठीक है तो काटते हैं एक दो तीन चार और पांच ठीक है ठीक अब ये देखो अभी तक जो हम कोशन कर रहे थे जितनी बार इधर से काटते थे इतनी बार इधर से और इतनी बार इधर से काटते थे पर अब ऐसा नहीं होने का ऐसा क्यों नहीं होने का है क्योंकि ये लेंथ यहां से यहां तक 6 ही तो एक-एक में 5 बार कटेंगे अब जब ऐसे काटेंगे तो यह दो है पूरी और एक एक सेंटीमीटर के में काटना तो एक बार ही कटेगा अब यह लेंद किती है यहां से यहां तक चार है यहां से यहां तक चार है तो एक एक में कितनी बार कटेगा यह तीन बार कटेगा तो यह तीन बार काट लें एक दो और तीन ये कट गया है आपका आयताकार बिलो कट के तयार हो गया है अब कोश्चन ये हमसे पूट अप करेगा तो सबसे पहला कोश्चन इसने आप से क्या पूछा है कोश्चन नम्मर थार्टी एट थार्टी एट में क्या पूछना चाह रहा है ये आप से इसने कहा है ऐसे कितने घन होंगे जिनकी तीन सते रंगी हुई है और तीनों सते बिना रंगी हुई है देखो किसी भी घन की क्योंकि सते पहले रंगी जाते उसके बाद काटा जाता है तो काटने के बाद अगर किसी भ गन यहां से अगर आप निकालोंगे तो तीन सते वाला तो कौनों पर मिलता यह यह और यह सते रंगी वही होगी इसकी और टोटल सते 6 होती हैं तो आपसे अगर यह भी बुजे ना कि उन गनों की संख्या बताईए जिनकी तीन सत्य रंग हीन हैं तो वो घन भी कोने वाले ही घन होते हैं और अगर ये भूजे की तीन सत्य रंगी तो मैंने आपको बताई रखा है तीन सत्य रंगी घन कहां पे मिलते हैं कोनों पे मिलते हैं ये किलास नंबर चार है पहले किलास एक दो तीन ये किला समझ जाएगी ठीक है तो ये कोने वाले घनी आप से पूछना चाह रहा है तो एक कोने पे एक घन ऐसा जिसकी तीन से तो रंगी हुई है ये लाल से ये काले से और ये नीले से ठीक है और तीन रंगी हुई है बिना रंगी हुई है ना तीन तो एक कोने पे एक घन ऐस तो कोने कितने होते हैं एक दो तीन चार और चार नीचे तो इसका आंसर तो आठ ही आ जाएगा थाटी नाइन पर आ जाएं कुश्चन नमबर थाटी नाइन थाटी नाइन में देखें क्या पूछना चाह रहा है यह आप से इसने पूछा है कुल घनों की संख्या कितनी है देखो या तो फोर्मूले से निकाल लो या मैंने आपको गिनने भी सिका रहे दोनों तरीके से बता देते हैं तो इक गणने है तो यहां एक दो तीन चारा पांचavored 7889 1011 11 वारे तो बारे है जब चाकू साह आप जिस तरह पनीर को काते है अगर इसा अब काटोंगे यहां से काटोंगे तो बारे ही यह होंगे बारे ही यह होंगे और बारे ही ही होँगए तो बारे चोक 48 आ जायेगा और अगर फोर्मूले से निकानने है तो For공ula भी बता fertig तो formula क्या है संकhiya ذ mud are जाबर अब में चाटन तो आएथा कर बिलोक का ओ기로व का खाटन तो यह कैंसिल हो जायगा कितना ओजाएगा ए आरातालिस हो जाएगा ठीके विएाइक को कीन के बताया था तो 48 आरा धाना ऐसा हो नहीं सकता अगर किसी ने सारी किला से किला से एक दो तीन देखी हैं और समझ में ना रहो पहली किला से देखो सो प्रसेंट समझ में आएगा कुश्चन नमबर 40 पे आजाएं ऐसे कितने खान होंगे जिनकी केवल दो सत्य रंगी हुई हैं तो दो सत्य रंगीन कहां पे मिलते हैं किनार उपर मिलते हैं एक सत्य रंगीन कहां मिलते हैं सत्य के बीच में मिलते हैं और तीन सत्य रंगीन कहां पे मिलते हैं कौनों पे मिलते हैं या ओपके अब इसमें ऐसा नहीं कर सकते कि एक किनारे पर चार और टोटल किनारे कितने होते हैं बारे तो 12 चौन तरफ बराबर नहीं है तो अब यह कोस्न चेंज हो चुके हैं अब से पहले तो ऐसी कर रहे थे क्योंकि उन कोस्णों में तो तीनो तरफ से एक सा खड़ रहा था इसमें तीनों तरब से एकसा नहीं कट रहा है तो तीनों सत्य को अलग-अलग तुमें काउंट करना होगा ठीक है तो इसमें जो है ऐसे नहीं कर सकते कि एक किनारे पर चार है और टोटल किनारे बारे होते तो 48 आंसो रहा जाएगा नहीं यहां देखें दियान से जो मैं आपक किनारे वाले ये होते हैं ये तो कोने वाला हो जाएगा ये भी कोने वाला हो जाएगा तो एक और दो दो उपर दो नीचे तो एक तरफ चार है और चार ही इधर हो जाएंगे तो आठ ही ये हो जाएंगे तो ये जुड़के कितने हो जाएंगे 16 और 8 24 अब सब गिन चुके हैं आप ये भी count हो गे हैं इधर वाले भी ये भी ये भी नीचे उपर सब हो चुके हैं तो 24 इस cancer आजाएगा question number 40 का ठीक है अब आगे चलते हैं 45 से 45 तक चलते हैं आज इसके chapter को खतम करेंगे 41 से 45 तक आजाएं question number 41 से 45 तक ठीक है 41 से 45 ऐसे इसकी detail पढ़ें एक आयताकार लकडी का बिलोग है जिसकी लंबाई 6 चोड़ाई 4 और उंचाई 1 है ठीक है तो देखो करते हैं लंबाई तो 6 है अभी बनाया था और उंचे ही इस बार एक है ये लंबाई होती है ये उंचे है और चोड़ाई ऐसे निकालते हैं हाँ से ये चार है ठीक है इस तरह है ये च्छे है ये एक है और ये चार है ठीक है अब ये च्छे है तो ये भी च्छे है ये चार है तो ये भी एक है इस तरह है और फिर वो ही है एक एक में काट रहा हो गई है इने हाँ एक एक में इसने फिर इने काट दिया है दोनों और जिनका आयाम चार गुणा एक है पहले कलर लिख लेते हैं दोनों और जिनका आयाम चार गुणा एक है काले रंग से चार और एक देखो ये चार है ना और ये एक है तो ये काले रंग का है इधर से तो ये काला है तो इधर भी जो ऐसी आपोजिट सत है उस पे भी खाला ही है उस से आगे चल जाये नमबर 3 पे दो नोट जिन कायम 6 गुणा एक है लाल लंग से अब 6 गुणा एक ये हो जाएगा ये 6 और ये एक यहां लाल है, कलर है इस पे और उधर भी लाल ही है दूसरी तरफ भी ठीक है, अब एक और बचा, यहां थोड़ा से इसने गल्त लिख रखा है, नंबर चार में भी यह लिख रहा है, दो नोड जिनका हैं छे गुणा एक है, तो छे गुणा एक नहीं, छे गुणा चार यह लिख रहा है, तो चे गुणा एक लिख रहा है, नंबर चार में यह भी लोग को एक सेंटिमीटर के छे बराबर हिस्सों और 4 बराबर हिस्सों में काटा गया मतलब एक एक में ये काट रहा है इन्हें तो काट लो अब ये हैं से हैं तक 6 है तो 5 बार काटना होगा ऐसे तो एक दो तीन चार और पांच ठीक है अब देखो यहां ध्यान से देखना यहां से लेके यहां तक एक है अब एक को एक बराबर हिस्सों में तो काट ही नहीं सकती है पहले से एक है तो यह जो है इस तरफ से नहीं कटेगा ठीक है क्योंकि यह खुद ही एक है पहले से ही अब ये कितना चार, तो तीन बार कटेगा ये इधर को, एक, दो, और तीन, ये कट के तेयार हो चुका है आपका, आयताकार बिलो, कलर भी हमने लिख लिए हैं, बस अब कॉस्चनों के आंसर देने हैं, तो 41 पर आ जाएं, अच्छा उससे पहले एक नोट देख लें, ये ही जरूरी है, अना, बहुत ही जरूरी है, देखो जब, हाइट एक हो, हाइट, उचा ही जब एक हो, तब क्या होता है, अना, जब ऊचाई एक हो, Governor तो जब ऊचाई एक हो, तब तीन सते रंगीन घं किनारों पर मिलते हैं ये तुम्हें ध्यान लखना है तब जब हुचाई एक हो तब तीन सते रंगे घं किनारों पर मिलते हैं ना कि कोनों पर अब तक तीन सते रंगीन कोनों पर मिल ले थे न पर जिस कोश्चन में हाइट एक हो एक हो हाइट उस कोश्चन में तीन सत्य रंगीन किनारों पर मिलेंगे ये वाले एक दो तीन चार ये वाले तो तब तीन सत्य रंगे घन किनारों पर मिलते हैं पर मिलते हैं ठीक है और एक तरफ ही होते हैं ऐसे नहीं है कि एक, दो, तीन, चार उपर और चार नीचे ना, चार इधर और चार उधर ही होंगे बस क्योंकि नीचे तो कुछ है ही नहीं जब हाइट एक होती है ना, तो ऐसे नहीं गिनेंगे कि एक, दो, तीन, चार यहां और एक, दो, तीन, चार यहां तो आठ इदर आठ अधर, क्योंकि ये तो वह ही है, वह ही है न ये तो नीचे नहीं गिना जाएगा, समझ रहे ना, नीचे नहीं गिना जाएगा, इस बात को ध्यान से देख ले ना, बहुत important question कर रहे हैं हम, ध्यान से देखें सब, तो एक तरह भी होते हैं, ठीक है, तो ये तुम्हें ध्यान दखना है, और चार सत्य रंगीन, घन, कोनों पर मिलते हैं, जब उचे एक हो, वे, चार सत्य रंगीन, चार, सत्य रंगे, घन, कोनों पर मिलते हैं, कोनों पर, ठीक है, और मैं question अभी तुम्हें कराने जा रहा हूँ, वहाँ सब किलियर हो जाएगा, इन पॉइंटों को आप थोड़ा सा ध्यान लखना जरूर, जब हाइट एक होती है, तो ये थोड़े से आकड़े चैंज हो जाते हैं, जब हाइट एक होती है, ये तुम्हें ध्यान लखना है, बहुत जाद है, ठीक है, इस बात का, है ना, चलो, question पर आजाएं, question number 41, ऐसे कितने घने जिनमें अलग-अलग सते पर केवल काला, हरा और लाल रंग मोजूद है, अलग-अलग सते पर, एक सते पर काला, एक सते पर हरा और एक सते पर लाल रंग मोजूद है, तो ये आप से तीन सते रंगीन घनों की संख्या भूद रहा कितने गहनों की संक्या बूद रहा है कौन से गहनों की बूद रहा है जिनकी तीन सत्रंगी हुई है तो तीन सत्रंगीन अब तक कोनों पर मिलते थे पर जिस कोश्चन में हाइट एक हो उस कोश्चन में तीन सत्रंगीन किनारों पर मिलेंगे तो एक दो तीन चार तो इधर है यह question number मैं यह से साफ कर देता हूँ 41 है, question number 41 तो 4 इधर है, ठीक, अब यहां जाओ, 1, 2 अब देखो 4 इधर और 4 उधर, तो 8 होगे यह, ठीक 2 इधर और 2 इधर, नीचे के नहीं गिने जाएंगे तो 4 यह होगे है, ठीक, तो 8 और 4 बारे ही इसका answer आएगा, समझ रहें, थोड़े से question change है, ध्यान से देखते जले जाएं, सब समझ आ जाएगा, 42 पे आ जाए, 42 में क्या है, कुल घनों की संख्या कितनी है, फोर्मूले से निकाल लो, या कटा हुआ है, देखो, 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो 6 तो ये रहे, 6, 12, 6, 18, 24 आएगा, है ना या पोर्मूले से, संख्या के बराबर क्या होता है, बड़े का आयतन, बटे छोटे का आयतन, तो आयतन लंबाई, गुना चोड़ाई, गुना हूँचाई, बटे एक एक के में काट रहा है, तो उसकी भुजा एक है, तो भुजा की घात 3 होता है, तो 6, 24, फिर मैं बोल रहा हूँ, अगर किसी ने सुरू की किलास नहीं देखे, तो देख ले, वरना कुछ समझ नहीं आने का है, चोथी किलास है, लाश्ट किलास आज इसकी है, तो इसका अंसर आपका कितना हो चुका है, 24 हो चुका है, अब 43 पर आजएं, कुश्चन नम्मर 43, 43 में क्या है, इसमें बोला गया है, यदि ऐसे घंजिन में काला और हरा रंग लगा हो, को हटा दिया जाए, तो कितने घंज सेश रह जाएंगे, अब देखो totally घना भी तो गिने total घन 24 है अब यह कर रहा है उन घनों को हटा दो जिन घनों की सते पर काला और हरा रंग लगा हुआ है है ना तो total 24 है 24 मेंसे उने घटा दो तो सेश ही बचेंगे अब काला और हरा किदार है अब देखो काला तो यह रहा और हरा यह रहा तो एक दो दो इधर और दो इधर दो इधर भी तो होंगे ऐसे ही समझ रहे ना एक और दो यह मैं मिटान देता हूँ एक और दो ठीक है तो दो इधर और दो इधर तो चार तो यह हो चुके है काले और हरे वाले और कौन से हट सकते हैं काले और हरे वाले क्योंकि इसने हमसे बोला है कौन कौन से हटाने है यदि ऐसे घंज इनमें काला और हरा रंग लगा हो काला और हरा रंग लगा हो को हटा दि तो एक तो यह हो गया एक दो तीन चार खिक तो चार तो यह हो चुके हैं हमारे ऐसे फिलस काला और हरा तो देखो यहां आजाओ तो इस पे हियां कैसा है हरा है और इदर कैसा है काला है तो यह भी हटेगा एक तो इसी तरह यह वाले कोने बही हटेगा तो चार और हट जाएंगे तो टोटल आठ हटेंगे तो कितने हट जाएंगे आठ तो 24 में स तो सोले बचेंगे कितने बच जाएंगे आपके सोले बच जाएंगे ध्यान से देख ले समझ ले ना अराम से कोई दिल्दी नहीं है आगे चले 54 पर आजाए कोश्चन नमबर 54 और 44 में क्या है लिए 54 में बोला गया है ऐसे कितने घन है जिनकी दो सते पर हरा रंग तथा सेस चार सते पर कोई भी रंग नहीं है दो सते पर कैसा है? हरा रंग है और सेस चार सते पर कोई भी रंग नहीं है अब दो सते पर हरा भूजड़ा है आपसे तो कहने का मतलब है कोश्चन इसने घुमाया है या आपसे वो वाले घन बूज रहा है जिनकी सत्य हरे रंग से रंगी वाई हो मतलब दोनों सत्य पर हरा होना चाहिए वो वाले बूज रहा है अब आप यहां आजो हरा तो इस पे यह उपर अब देखो अगर हम इस घन को लेते हैं तो इस पे यहां काला है पांच, छे, साथ, आठ ये वाले घं ऐसे हैं जिनकी दोनों सते पर हरा कलर है क्योंकि इस सते के ऊपर भी हरा है और नीचे भी हरा है और हाइट के वल एक ही है एक सेंटीमीटर की ये ना तो एक ही घं है तो ऊपर भी हरा है और नीचे भी और कोई घं ऐसा आप मुझे नहीं बता सकते जिसकी दो सतय ओपर हरा कलर हो तो ये ही है आपके सामने तो 8 हिसका आंसर आजाएगा और 108 हो जाएगा 8 इसका आंसर अब इसमें ऐसा नहीं करेंगा 8 ओपर और 8 नीचे क्योंकि उपर नीचे क्या एकी एक ही है तता दो सते पर कोई भी रंग नहीं है तो चार सते रंगीन बूद रहा है तो मैं आपको नोट लिखा चुका हूँ जब हाइट एक हो तो कोने वाले घंचार सते नुते हैं तो कोनों पर कितने घन ऊते हैं आ जाएं चार शतरंगी एकूर तीन चार अब ऐसा नहीं करेंगे कि 4 उपर और चार नीचे बहुत बढ़िया जुस्वचन है कि चार उपर और और चार नीचे जी aht होगे नहीं इसमें ये ऊपर वाला नीचे वाला एक ही तो घंग आगे चलते 46 ses 50 तक आजये 46 से संच तक आजये एक आयत अगर लकडी का बिलोग है जिसकी लंबाई साथ चोड़ाई पांच और उचाई दो है साथ पांच दो का है बना लेते ठीक यह साथ और यह दो और यह चोड़ाई जो है पांच है तो तो यह तो इसकी साथ है यह थोड़ा सा बड़ा लग हो गया है इतना नहीं करना चाहिए ता पर चलो आप समय लेना यह पांच है ठीक और यह दो है हाइट दो है ठीक है आगे चलते हैं कलर दे रखे होंगे कौन कौन सा कैसे कदर है नंतवर दो पर दोनों और जिसका आएम पांच गुणा दो है नीले हैं प्रश्टाइ दे रही है क्योंकि एक टाइम में तीन ही सते दिखाई देती है नमबर तिन दो नोड जिसका है हम सात गुणा दो है काले रंग से साथ और दो तो ये साथ और ये दो तो ये काले से काला ठीक है अब बचा उचा उपर ही आना है पढ़ने पर नमबर चार में दो नोड जिसका है हम सात गुणा पांच है लाल रंग है तो उपर साथ ये ही तरह साथ और पांच ये लाल से है कलर भी हमने फिक्स कर दिये है ठीक है बस अब इसे काटना बाकी है तो एक एक मी काट रहा होगा तो एक एक मी काट रहा चलो काटते हैं अब ये एक साथ है तो चै बार गटेगा एक दो तीन चार पांच छे अब ये लैंथ दो है तो एक बार कटेगा एक के में दो तो दो बराबर इससे हो जाएंगे ऐसे ये लेंध पांच है तो चार बार गटेगा एक दो तेन और चार कार्ट भी दिया है बस अब कोश्चनों पाजाएं जल्दी से कोश्चन कि 46 है ऐसे 46 में क्या बूज रहा है ये पूँच रहा है ऐसे कितने घन है जिनकी तीन तीनों रंग लगे हुए है जिन में तीनों रंग तो हाइट जब एक होती है जब ही चैंज होता वरना तो फिर वो ही होता है तीन रंग वाले तीन सत्य रंगीन कोनों पर और दो सत्य रंगिन किनारों पर और एक सत्य रंगिन सत्य के बीचों बीच तो कौनों पर यह इसका तो आठ ही आन्सवर आना है ठीक है क्योंकि इसने कलर तो open करा नहीं है जब कलर open करता तो problem होती कौनों पर ही होते हैं 3 वाले तो चार, एक, दो, तीन, चार और ये बीच में दो है तो चार ही नीचे हैं तो आठ हो जाएगा तो इसका आंस्वर तो आठ हा जाएगा 46 का इससे आगहा जाएं कुल घंडों की संख्या कितनी है फौर्मूले से निकालने या ऐसी निकालने देखो वैसे दोने तरीके से निकालते हैं एक दो तीन चार पांच चैसात आठ नोड़ नहोंदस ग्यारा बारह तेरह चो दे तो शोडमी अठाए चोटे 20 cool 25 पंचोदे पंजे सत्तर आएगा अब वैसे निकाले फोर्मूले से संख्या बराबर लंबाई गुणा चोड़ाई गुणा उंचाई और कितने में काटा एक वाले घन में तो घन का आयतन होता है भुजा की घात तीन तो पांस सत्ते पैंतिस दुनी सत्तर इसकांस और दोनों सत्तरंगिन किनारह उपर मिलते हैं एक दो तीन चार पांच पांच इधर और पांच ही नीचे हो जाएंगे 10 तो यह दस हैं और दस ही उदर रहें तो 20 तो यह हो चुके यहां जाएंगर 1, 2, 3 तीन इधर और 3 नीचे तो 6 ऊदर बार है ठिरह है तो यह कितने हो जाएंगे आपके 32 कितने हो जाएंगे 32 इसकानसवर और आये the 48 पर और जाए आप ऐसे कितने गहने जिनकी दो सथे काले रंग रंग से सब्सक्राने जलडी से कहा है अब दो सथे dat Rengen कोंते हैं किनारा उपर होते हैं तो किनार तो ही था फ़े वह पर अब उपर यहां मिल यहां होगी खिर्वा फ़े इपए की किसी भी डहना की रख़ए किसी वह एकై नहीं चीम nós जाएगा जीरो आजाएगा इससे आगे बढ़ जाए एक कोफ्टन और बचाएस का भी 50 ऐसे कितने घंए जिनकी तीन सत्राइब और तो इसका बम स्पार शुका है अब आगे चलते हैं 51 से ठजल्दी शेख़तम करते हैं आज 51 से 55 पर आजाए एक ठोज गनाब की दो विपरीत सतयों को काले रंग से अब गनाब आ गया दो विपरीत को लाल से और सेश को हरे रंग से रंग दिया गया है इसके बाद इसे 72 गनों में इस परकार काटा गया है कि 64 गन छोटे आकार के है छोटे आकार के कितने हैं 64 और 8 गन बड़े आकार के हैं 8 गन कैसे आकार के हैं इसके बड़े आकार के हैं तो 64 और 8 इस तरह 72 हो जाएंगे थोड़ा सा कुस्टन चैंज है तो देखते हैं इसे कैसे करते हैं कुस्टन को थोड़ा सा अलग है यह कुस्टन इसने कहा है टोटल तो 72 गहने पर छोटे जो हैं 64 गहने हैं और आठ उनमें बड़े गहने हैं अब देखो इस तरह से थोड़ा सा हम गैस कर सकते हैं कुस्टन को 64 को क्या लिख सकते हैं 4 के गात 3 मतलब ये छोटे गहनों की संख्या है न 64 तो संख्या बराबर क्या होता बड़े गहन का आयतन बटे छोटे गहनी या घनाब का आयतन तो बड़े गहन की भुजा हमने A वाल लिए पर छोटे गहन की भुजा B मान लिए तो भुजा की घाथ 3 ही होता है तर तो इसे 4 की घाथ 3 लिख सकते हैं और इसे A बटे B की घाथ 3 लिख सकते हैं और इसे 4 बटे 1 की घाथ 3 कल लोने 3 से 3 कैंसिल तो 4 बटे 1 बराबर A बटे B तो A की वैलू 4 और B की वैलू 1 हो जाएगी मतलब चार तो उसकी जो है लंबाई है घनाब की और एक एक छोटे में काटा गया है तो 64 तो ऐसे कटे हैं देखो मैं आपको दिखाता हूं बनाके यहां पर आजाएं कि यह चार है यहां से यहां तक कितना है चार एक एक में काटें यह तीन बार काटें आज एक दो और तीन ठीक है अब यह ऐसे भी चार ही है तो तीन बार काटें दर से भी एक दो और तीन ठीक है इधर आए जड़ा एक दो तीन चार थोड़ा सा छोटा करें भी बताओंगा क्यों कर रहे हैं ऐसा चोटे घंजों हैं उनकी संक्या चोंसट है और आठ थोड़े बड़े हैं उनसे थोड़े बड़े ठीक है तो ऐसे करते हैं जड़ा अ एक और दो ठीक है ठीक है अब दो पहले आप छोटे गिन लो एक दो तीन चार पांच छै साथ 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 तो 16 तो हुए हैं और 16 ही हैं 32, 16, 43, 46, 64 तो छोटी तो 64 हो चुके हैं अब 8 गन जो हैं वो बड़े हैं इन से कुछ बड़े हैं आठ है ना तो वो कैसे बनेंगे देखो इन से कुछ बड़े हैं यह जो आठ है अब यह आठ कैसे बनेंगे मैं बनाता हूँ देखो देख न ध्यान से इस तरह एक, दो, तीन, चार ठीक है और यहां भी हटेंगे यह लाइने आपकी क्योंकि ही यह बस आपका यह गया है और यहां से भी बस यह चार ही आएंगे यहां भी एक दो तीन चार और चार नीचे हो जाएंगे आपके आठ तो ये लाइने आपको यहां भी हटानी होंगी थोड़ा सा question difference है आपका ये और मैं आपको बता रहा हूँ देखें धियान से अब देखो एक दो तीन चार पांच चैसाथ आठ ये आठ वो गहन है जो थोड़े से बड़े हैं क्योंकि टोटल बाहत्तर हैं बाहत्तर में से 64 तो चोटे हैं और आठ बड़े हैं तो इस तरह होना है ये ठीक है आगे समन्द तो अब इस कोश्चन को हम करते हैं और इसना आगे थोड़ा सा कुछ बोला है उसे देख लें बड़े घणों की किसी भी सत्य पर काला रंग नहीं होना चाहिए बड़े घणों की किसी भी सत्य पर काला घण नहीं होना चाहिए तो बड़े घण इस सत्य पर और इस सत्य पर ही दो है बड़े वाले घण तो ना तो इस सत्य पर काला करो ना इस सत्य पर करो हैं काला तो काला यहां ले लें क्योंकि इस सत्य पर जिस पर मैं काला लिख रहा हूं इस पर एक भी घंबड़ा नहीं है और इसने यह कह दिया है कि बड़े घंडों पर काला कलर नहीं होना चाहिए बड़े घंडों की किसी भी सत्य पर काला रंग नहीं होना चाहिए तो काला हमने यहां डाल दिया है अब दो और कलर हैं लाल और हरे और हैं ना तो लाल हैं ले ले लेते हैं उपर और हरा इस सते पर ले लेते हैं खिक है ये दोनों सते अलग है ये दोनों सते अलग है ये दोनों सेम है मतलब दो सते अलग है और चार सते सेम है ऐसे है ये टोटल छे सते होती है अब आप से क्या पूँच रहा है ये कोश्चन हम करने स्टार्ट करते है ऐसे कितने गहने जिनमें तीन रंग लगे हुए हैं तो तीन रंग तो किनारों पर होते हैं तो 46 पर आ जाएं वो गल्ट पड़ लिया ऐसे कितने गहने जिनकी कम से कम एक सत्य लाल रंग से रंगी हो तो पहले तो वो देख लें जिनकी एक सत्य पर लाल रंग है वो देख लें तो एक सत्य रंगीन कहा होते हैं सत्य के बिलकुल बीच में होते हैं तो मैं देखाता हूँ आपको ये होगा बीच वाला एक दो अब ये तो किनारों पर आ गया है और ये भी किनारों पर आ गया है ये वाले भी count नहीं होंगे, तीन और चार, तो चार तो उपर, और चार नीचे, तो कितने हो चुके हैं ये, question number है, ये 51, question number 51, तो देखो, चार तो ये उपर है, जिनकी एक सत्य लाल रंग से है, और चार ही नीचे है, चार ही कहा है ये, नीचे हैं, तो ये कितने हो चुके है, आठ तो ये हो चुके है, ठीक है, अब एक सत्य रंगिन तो आ गए है, अब दो सत्य रंगिन निकालो, पर एक सत्य लाल जरूर होनी चाहिए, है ना, कम से कम एक सत्य लाल होनी चाहिए, तो दो सतरंगीन मिलते हैं किनार उपर तो किनारा यह हो जाएगा एक और दो तो दो तो आपके उपर हो चुके हैं इदर और दो ही आपके नीचे हो जाएंगे तो चार इदर और चार उदर हो जाएंगे तो आठ ही यह हो गए हैं आपके ठीक है अब इदर आजाए दो सत्रंगी एक दो तीन चार तो चार उपर और चार नीचे आठ इदर और आठ इदर तो सोले ये हो चुके हैं आपके ठीक है तो कितने हो चुके हैं ये सोले अब तीन सत्रंगी लोग निकालने होंगे क्योंकि कम से कम एक सते लाल का मतलब हो यह हो गया एक वाले भी दो वाले भी और तीन वाले भी पर कम से कम एक सते पर लाल होना चाहिए अब तीन सते रंगिन तो किनारों पर मिलते है न तो किनारे पर यह देखो इधर से एक सते लाल हो गये न तो एक तो यह हो गया है एक यह हो गया एक सत्य लाल एक ही हो गया एक सत्य लाल एक ही हो गया तो चार और चार नीचे आठ हो रा जाएंगे is न है लिने सबको हाप एड़ कर लें 8 16 16 22 उर 8 40 आपका आणस्वल आजायेगा इसका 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 आणस्व उह कितना झाएगा ऐसे कितने गहने जिनकी केवल एक सत्य रंगी हुई है तो एक सत्य रंगी इन दो सत्य होगे बीच में होता कलर ओपन इसने करा नहीं है तो पहले तो यहां आजाएं तो यहां तो यह हो जाएगा एक, दो, क्योंकि यह तो किनारे का होगे तीन और चार चार इदर और चार उदर तो आठ तो यह हो गए है अब यहां आजाएं बिल्कुल बीच के लिए जाएंगे एक, दो और यह तो लिए नहीं जाएंगे क्योंकि यह किनारों पर आ गए है यह इदर से किनारे पर आ गया है तीन और चार चार इदर और चार उदर तो आठ ही ये हो चुके हैं ठीक है और यहां गिल लें आप एक दो तीन चार चार नीचे चार उपर तो इसका अंसर कितना आएगा 26 इसका अंसर आएगा आपका कितना आजाएगा 24 52 का कितना आजाएगा 24 53 पर आजाए कलर तो ओपन करा नहीं है तो एक दो तो दो उपर दो नीचे तो चार तो यह हो गए हैं चार इधर और चार उदर तो आठ तो यह ठीक है अब दो सत्य रंगीन एक दो तीन चार चार नीचे चार उपर आठ और आठ इधर सोले ठीक है तो सोले तो यह हो चुके हैं आपके देखो एक दो नीचे चार और चार आठ ठीक और इधर आजाएं एक दो तीन चार और चार इनीचे आठ आठ तो यह हो चुके हैं और आठ इधर सोले अब और कहां दो सत्य मिल सकते हैं देखो यह रहा एक दो दो इधर और दो इधर तो चार और चार ही उधर तो आठ ही हो जाएंगे कितने हो जाएंगे आठ तो यह कितने होने चाहिए आपके 32 होने चाहिए कितने होने चाहिए 32 तो इसका आंसर क्या हो जाएगा 32 हो जाएगा 53 53 का आगे आजाएं 54 पर आजाएं कुश्चन नमबर 54 54 54 में क्या है इसमें बोला गया है ऐसे कितने घाने जिनकी दो या दो से अधिक सत्य रंगी हुई है तो दो और तीन वाले निकाल ले दो और तीन तो दो वाले तो अभी निकाले थे हमने अभी कौन से कुश्चन में निकाले थे 53 में निकाले हैं तो 32 तो दो वाले होगे अभी निकाले ना अब तीन वाले और निकाल दो तो आठ तीन वाले हो जाएंगे तो 40 इसका आंसर हो जाएगा ठीक है 55 पर आजाएं कुश्चन नमब 55 इसमें क्या बोल रहा है ऐसे कितने गाने जिनकी 300 रंगी हुई है तो कलर तो ओपन करा नहीं है तो आठी आंसर आजाएगा जब कलर ओपन नहीं करता तो आठी हो जाएगा तो यह तो हो चुके हैं 55 तक तीन कोश्चन और बचे हैं जल्दी से इने खतम कर देते हैं आपके तो आजाएं आगे यह अलग है कोश्चनों की डिटेल तो क्या कहा गया है देखते हैं एक गन को सभी तरफ से लाल रंग से रंकर 27 एक समान आकार के छोटे गनों में वाजित किया गया है कितने गनों में द भडे गन का खेतन बडे चोटे गन का खेतन तो बडे गन की भुझा एमान ली तो गन का का आतन हो ता बुझा कि गाततीं और चोटे गन की भुझा साथ तीन ठीक है तो यह लीजिए तो बड़े घंकी भुजात तो तीन हो गया चोटे की एक हो चुकी है तो बना ले कि बनाए जुन्दी से यह तीन है एक एक में काटना है तो दो बार कटेगा एक और दो एक और दो एक और दो ठीक है यह लीजिए ठीक और सभी सत्य जो है लाल कलर से रंगी हुई है और आपसे बूजना चाहरा है कितने गनों में दो तरफ लाल है तो दो तरफ लाल कहां पर होता है किनारों पर होता है तो एक तो यह हो जाएगा ठीक है और सभी तरफ सब यह बराबर है अब्या आयतकार बिलोक नहीं है गन तो बराबर कटता तीनों तरफ से गनाब भी, समझने, तो जब एक किनारे पर, कुश्चन नमबर ये 56 है, एक किनारे पर एक है, और टोटल किनारे बारे होते हैं, तो बारे किनारों पर बारे हो जाएंगे, क्योंकि यहां भी लाल है, यहां भी लाल है, यहां भी लाल है, यहां भी लाल होगा यहां भी और यहां भी लाल होगा यहां भी तो इस तरह टोटल 12 किनारे बैटेंगे तो इसका आंशुर्तों 12 सट्ताव्नें कुस्ट्टार बाजाएगा एक घन को सभी तरब से काले रंग कर 64 सट एक समान आकार के घनों में काटा गया है तो 64 ko 4 गहात 3 लिखेंगे और kasler स्वारर की घ्रतीं बटेव्यात 3 जबंकि अधाना ही क्राइओ्स लिए 57 प्रुआंज जाए yeah 64 बराबर किन दो में में चोटे की थे आती भी मान लिए तो चार की गहाद तीन बराबर है, ए बटे, बी की गहाद तीन, तो बड़े की भुजा चार होगे और छोटे की एक हो चुकी है, तो करें जल्दी से, देखो, ये करा, ये, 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 और इस तरह है, और ये, ये लिजे, चार को एक-एक में तीन बार कटेगा, एक, दो, और तीन, एक, दो, और तीन, एक, दो, और तीन, ठीक है, कट चुका है ये इस तरह, अब करना क्या है, बूज क्या रहा, काले रंग से रंगा हुआ है, तो कितने घंव में दोनों तरफ काले रंग से रंग हुआ है, तो वही है, किनारों पर मिलेंगे, सब पर काला ही है, तो एक दो तो एक किनारे पर कितने दो और टोटल किनारे यह तो घन या घनाब में तो वही होता है सबी तरब से बराबर होता है तो बारे दुनी चोविस इसका आंस्वर आजाएगा ठीक है इससे आगे चलते कुस्टन हो रहे यह दी तीन सेंटिमीटर भुजा वाले किसी घन को एक में काटा गया है लास्ट कुस्टन आपके घन घनाब गई है मैंने कंप्लिट कर दिया आपका पूरा चैप्टर तो ध्यान से आप देख अरे एक बार समझ नहीं आ रहा है दो बार आएगा तो तीन वाला है अनुद एक-एक में दो बार कटेगा तो एक यह लिजेए दो बार कटेगा एक एक है काट दिया है अब क्या बूज रहा है कि सीर सगनों की संख्या आठ होगी तो सीर सगन तो यह होते हैं यह वाला एक अरे किदर दो तीन चार चार उपर चार नीचे हां आठ ही होंगे ठीक है आगे मद्यगनों की संख्या बारे तो मद्यगन कौन से होते हैं मद्यगन मद्यगन होते किनारे वाले है ना तो किनारे पर यह रहा एक अब एक किनारे पर एक है और टोटल किनारे बारे तो बारे ही होगा हां सही बोल रहा है ठीक है आगे बोल रहा है केंद्रियगनो कि संख्याच संख्याच होगी उते हैं सत्य के यह सोला होता है तो एक सत्य आपका कम्पलीट हो जये हैं ध्यान से आप पढ़ लें इन्हें वीडियो का लाइक और शेयर करना आपका ठीक है कुन सा पासा एस चंद की बुक का